हलो दोस्तों अब हम बात करेंगे विश प्रीचे में जो अगला जो टोपिक है उसकी बात करेंगे वह विशाक्ता की तिवर्था पर पर परभावकार गटक इसमें दो टोपिक को बात करेंगे पहला रहेगा विश संकट और दूसरा प्रिट जो है वह विश प्रभावकार करते कौन-कौन जो होते हैं उनकी बात करेंगे तो सबस्क्राव़े विश संकट का मतलब क्या होता है कि जैसे एक ऐसी सिच्वेशन विश गरंड करने के बाद वो इस्तिति जिसमें definitely death हो जाए तो उस condition को wish-uncut बोलते हैं तो यह generally किन कार्णों उसकी वज़से होती है इसमें कुछ reasons होते हैं सबसे पहला reason होता है wish-uncut का वह है wish की परकर्दी wish की परकर्दी तो wish की परकर्दी का मतलब भी होता है कि अगर एक ऐसी परकर्दी का wish हो जिसमें बहुत जहरीला हो बहुत काता है वो जैसे नाग wish बोलते हैं जिससे बोलते है definitely death होती है तो जो परकर्दी में जो wish तंकट के लिए गया था वो नाग wish होता है काल तो wish का वो काल जिस समय में उसका प्रभाव सबसे अधिक होता तो काल जो होता है वो अलग प्रकार दे गा जैसे वर्सारीतु में अधिक होता है वर्सारीतु में जो Wish का प्रभाव हो अधिक देखा जाता है तो इस condition में wish संकट आता है next time काल में और बात करेंगे अगला पॉइंट है अन एक ऐसा है जो विसको बढ़ाए तो जैसे कोई जैसे सिक्रू बगेर होते हैं सिक्रू या फिर एक अगली बात करेंगे हैं दोस्त की तो वो दोस जो विसको बढ़ाते हैं जैसे पित दोस होता है पित दोस विश को बढ़ाता है इसके लावा वाद दोस भी बढ़ाता है इसको विश को तो अगर ये दोस भी बढ़े हुए हैं तो भी वो विश अंकर उत्पन करते हैं तो जिस प्रकाट पित दोस है पित दोस जो है वो विश को बढ़ाएगा तो पित दोस जो है वो दिन की बात करें तो दिन के मध्य में जो है वो अधिक होता है तो इसमें मध्यकाल जो होता है दिन का मध्यकाल होता है उस समय जो विस जो है वो अधिक प्रभाव करी होता है नेश्च जो बात करेंगे हम दूसरे की बात करेंगे जैसे कोई धातू है दूसित हो गई किसी भी कारण स सरीर में धातू दूस्य और रखिये दूसी तो रखिये तो उस केस में भी जो है विस संकत उत्मन होता है तो यह पांच होते हैं यह जब एक साथ हो जाते हैं यह पांच हो चीज विसकी प्रक्रतिकार अंदोस्य दूसे उस समय जो विश संकत जो है इस हिस्तिति को विश संकत कहते हैं तो केस में कोई भी जो है अलाग नहीं रहता है जिवित नहीं रहता है ठीक है इसके बाद हम नेक्स जो टोपिक है उसकी बात करेंगे दूसरा टोपिक है दूसरा टोपिक वो है विस प्रभाव कर घटक उपर बात करें तो इसमें क्या अबन वैसे अलग लग अचारी नहीं अलग लग मत दिये हम सुसरूत की बात करते है इसमें सबसे पहले विस की प्रकरती है विस की प्रकरती जो है वो विस के प्रभाव को बढ़ाएगी तो यही बात रहेगी इसके अंदर भी तो सबसे पहले विस प्रकरती है विस प्रकरती विस प्रकरती विस प्रकरती में क्या होता नाक का विस है अपने पहले बात की नाक क वह भी इसको इंक्रीज करती है बढ़ाती है तीसरा पॉइंट है दोस कुन सा था दोस पित दोस है दोस पित दोस वागभट ने वह वाद दोस भी बता है वागभट के दोर वाद दोस बता है इसके बाद विरुद आहार जैसे आहार कौन-कौन से होते हैं सबसे बादे विरुद आहार विरुद आहार विरुद आहार से जनरल ये अगर हमें जनरल समझे तो महले है फुट पोजलिंग हो अगरे केस बाते हैं दूसरा है सुरा तिल तिल भी विसके प्रभाव को बढ़ाता है और कुलत है ठीक है यह आपको ऐसे टेबल बनानी है जैसे आप यहां से ऐसे करके जो टेबल बना सकते हो इसके बाद आपने सकते हैं त 오र क्लें विहर की लेंगए विहार के मनतलब आ होता हैं अपने दिन का जो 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 हुआ हैं किस प्रकार से विस्वास होपन दिन अब बने वीन Mhm कि वियार होता है अपने दिन का जो दिन inity अऊपने किस प्रकार से एक दिवास व्कंगग दिन में सोने से अगर अगर विस एंद रखे कर रहा है तो अधीरन प्रभाब बढ़ें वेयां करने से कॉध्ध करने से और आतप दूप के दूप में दाने से ठीक है इसके बाद रूगन अवस्था में कोई रोकी है विस्गरण कर रख है तो रूगन अवस्था में क्या है रुखन वस्था में अजीर्ड, खाने नहीं खाने और अध्य सन्वर केरे केस में जो विस का प्रभाव अधिक होता है ठीक है यही रहेगा इसमें विस प्रभाव का रख गटक में इसके बाद अपन अलग वीडियों देखेंगे उसमें हम बात करेंगे विस के वेगों की बात करेंगे यह इतना ही तोपिक है ओके